क्या तिपरा मोथा भाजपा के साथ गठबंधन में चुनाव लड़ेगी? ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि दिल्ली में तिपरा मोथा के चीफ प्रद्युत देबबर्मा ने Assam के मुख्यमंत्री तथा नेडा कन्वेनर डॉक्टर हिमंत विश्व शर्मा से कुछ ही देर पहले मुलाकात भी की है, जिसके बाद अटकलें तेज हो गई हैं कि तिपरा मोथा और भाजपा एक साथ चुनाव लड़ सकती है। हालांकि दोनों नेताओं के बीच क्या बात हुई, किस मुद्दे पर बात हुई, इसको लेकर अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है, लेकिन अटकलें लगाई जा रही है कि विधानसभा चुनाव को लेकर ही दोनों नेताओं के बीच बैठक हुई है। इससे पहले प्रद्युत देवबर्मन ने साफ कह दिया था कि पृथक तिपरालैंड की मांग को लिखित में आश्वासन मिलने के बाद ही वो किसी पार्टी को समर्थन करेगी। इस बीच दिल्ली के Assam भवन में दोनों नेताओं के बीच बैठक ने त्रिपुरा की राजनीति को एक नया मोड़ दे दिया है। तो ये बड़ी खबर कही जा सकती है। चुनाव का ऐलान हो चुका है, तारीखों का ऐलान हो चुका है और अब ये जो बैठक हुई है तिपरा मोथा के चीफ और नेडा कन्वेनर डॉक्टर हिमंत विश्व शर्मा के बीच, ये बड़ी प्रगति कही जा सकती है। राजनीतिक जो घटनाक्रम है तेजी से बदले हैं, क्योंकि कल ऐलान हुआ था चुनाव की तारीखों का और आज ये खबर आ रही है कि दोनों नेताओं के बीच बैठक हुई है। तो क्या कुछ इस बैठक के मायने निकाले जा सकते हैं, ये अब देखने वाली बात है। हमारे संवाददाता सिद्धार्थ भट्टाचार्य हमसे जुड़ रहे हैं। सिद्धार्थ, ये खबरें आ रही हैं कि दोनों नेताओं के बीच बैठक हुई है और ये अटकलें भी अब शुरू हो गई हैं कि क्या तिपरा मोथा बीजेपी का समर्थन करेगी या साथ चुनाव लड़ेगी, क्या और जानकारी सामने आई है?
जी हाँ, बिल्कुल रविंदर, इस समय कह सकते हैं कि जो तिपरा तिपरा मोथा चीफ प्रद्युत देबबर्मन कुछ ही समय पहले जो है डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा से Assam हाउस में उन, उन, उन्होंने मुलाकात की है और उसके बाद थोड़ी देर पहले वो निकल गए हैं और जाते समय उन उनसे हमारी बातचीत हुई थी और उसमें जो है सीधा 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 जो है प्रद्युत देबबर्मन ने यही बात बताया है कि जो पार्टी लिखित में जो है तिपरालैंड का डिमांड लिखित में उनको देगा, उसी पार्टी को वो लोग सपोर्ट करेंगे, जो तिपरा मोथा सपोर्ट करेंगे। ये बात जो है प्रद्युत देबबर्मन ने डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा से बातचीत के तुरंत बाद उनका जो है पहला प्रतिक्रिया वही था कि तिपरालैंड, ग्रेटर तिपरालैंड का डिमांड उन लोगों को रिटर्न रिटर्न में देना होगा, एश्योरेंस उनको रिटर्न में देना होगा, उसके बाद ही जो आगे सीट शेयरिंग या अलायंस की बातचीत होगी, वरना किसी पार्टी से अलायंस की बातचीत नहीं होगी। और उन्होंने ये बात स्पष्ट कर दिया है कि चालीस से पैंतालीस सीटों में अपना उम्मीदवार देंगे अगर किसी पार्टी के साथ उनका अलायंस नहीं हुआ।
जी।
है कि ग्रेटर टिपरा टिपरालैंड मिलेगा, वो एश्योरेंस अगर उनको नहीं मिलता है तो चालीस से पैंतालीस सीटों में तिपरा मोथा जो है अपना उम्मीदवार खड़ा करा, करेगा। और ये एकदम स्पष्ट रूप से मीडिया को प्रद्युत देव बर्मन ने बताया है। और ये जो ये जो बात है, कुछ ही समय पहले जो Assam के मुख्यमंत्री तथा नेडा के कन्वेनर डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा से जो बातचीत हुई उसके तुरंत बाद उनका प्रतिक्रिया था। और इससे पहले अगर कहा जाए तो कल Nagaland के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री नेडा के कन्वेनर डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा से उन्होंने बातचीत की और आज अभी डॉक्टर हिमंत
उन्होंने बातचीत की और आज जो है अभी डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा कुछ ही समय पहले निकल गए हैं अमित शाह अमित शाह से मिलने के लिए। रविंदर
जी, आ, ये बड़ी खबर मानी जा सकती है। सिद्धार्थ, हम ये जानना चाहेंगे कि वहाँ केंद्रीय स्तर पर किस तरह की चर्चा है, क्योंकि जो जो कदम उठाए जाएंगे और जो फैसले लिए जाएंगे वो दिल्ली में ही लिए जाएंगे। इतने दिनों से हम ये जानने की कोशिश कर रहे थे कि तिपरा मोथा आखिर किस पार्टी के साथ होगी, लेकिन ये जो बैठक हुई है दोनों नेताओं के बीच में, इसने एक एक बार फिर अटकलों को हवा दे दिया है। खासकर कि इस बीच जो घटनाएं घटी है, आईपीएफटी जो बीजेपी के साथ है यहाँ राज्य में, उसके मुखिया अब नहीं रहे एनसी देवबर्मा, और उनके जो नेता हैं अब प्रदीप रियांग, उन्होंने कल एक बयान दिया कि वो तिपरा मोथा के पत्र का जवाब देंगे और हो सकता है कि उसके साथ चले जाएंगे। और इस बीच ये बड़ी खबर आई कि प्रद्युत देवबर्मन ने हिमंत विश्व शर्मा से मुलाकात कर ली है। वही हिमंत विश्व शर्मा जो राजनीति के चाणक्य माने जाते हैं और तमाम नेताओं को एक साथ लेकर चलने के लिए माहिर भी माने जाते हैं। इसके अब मायने क्या हो सकते हैं, सिर्फ अटकलें हैं, लेकिन केंद्रीय स्तर पर जो फैसले लिए जाते हैं वो दिल्ली में लिए जाते हैं। किस तरह की चर्चा सामने आ रही है?
देखिए रविंदर, ये आ, कहा जा सकता है कि जो त्रिपु, त्रिपुरा का जो चुनाव होगा वो इस बार बहुत ही देखने लायक होगा, क्योंकि तिपरा मोथा अपने मत पर अड़े हुए हैं और प्रद्युत देव बर्मन ने ये बात स्पष्ट कर दिया है मीडिया से कि उन्होंने जब आज डॉक्टर हिमंत बिस्वा शर्मा से बातचीत की थी उसमें उन्होंने सीधा-सीधा अपना डिमांड रखा था कि बीजेपी, क्या बीजेपी रिटर्न में देगी कि ग्रेटर तिपरालैंड का जो डिमांड है उसको फुलफिल करने का वादा जो है वो रिटर्न में देगी कि नहीं देगी, वो रिटर्न वो उसका वो प्रस्ताव डायरेक्टली रखा है, ऐसा आ, मीडिया से आ, उन्होंने बोला। और जो है उन्होंने ये बात भी बताया है कि उनकी जो बातचीत है वो कांग्रेस से भी चली है और कांग्रेस को भी उन्होंने एक ही बात कही है कि अगर आ, एक अलायंस में आना है तो तिपरा मोथा को ग्रेटर टिपरालैंड का जो एश्योरेंस वो रिटर्न में देना पड़ेगा। और इसके अलावा जो है अगर किसी पार्टी के साथ अगर अलायंस नहीं होता है तो 40 से 45 सीटों में उम्मीदवार खड़ा करने की जो बात है वो भी उन्होंने कहा है। और उनका जो एक मानना है वो पहले भी बोल चुके हैं कि वो त्रिपुरा के अलग छोटे पार्टियों के साथ जाएगी और जो है अपना अलग से ही नेशनल पार्टी को पार्टियों के सपोर्ट के बिना ही सरकार बनाने की उम्मीद से ही चुनाव लड़ेंगी और उसी ताकत से चुनाव लड़ेंगी। अगर तिपरा मोथा अकेले चुनाव लड़ती है तो ये देखने लायक होगा कि बीजेपी उसमें कैसा बीजेपी का रोल रहेगा, क्योंकि पिछली बार जो चुनाव हुआ था 2018 का जो चुनाव था उसमें बीजेपी का सरकार था, लेकिन उसमें जो है वोट शेयरिंग जो लेफ्ट पार्टीज के पक्ष में थी, वोट शेयरिंग लेफ्ट पार्टीज में ज़्यादा थी। तो उसी हिसाब से अगर देखें तो तिपरा मोथा अगर अकेले चुनाव लड़ती है तो बीजेपी के लिए एक वहाँ पे एक बड़ा एक जो है प्रतिबंध वहाँ पे होगा ऐसा लग रहा है। और उसी को सुलझाने के लिए जो है डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा आज प्रद्युत देव बर्मन के साथ बैठे ऐसा लग रहा है। रविंदर।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद इस तमाम जानकारी के लिए सिद्धार्थ आपका। तो त्रिपुरा के नेता प्रद्युत देबबर्मन और हिमंत बिस्वा शर्मा की मुलाकात के मायने क्या हो सकते हैं आने वाला समय बताएगा, लेकिन हिमंत बिस्वा शर्मा से मुलाकात के बाद प्रद्युत देबबर्मा ने क्या कहा आपको सुनाते हैं। हमारे पास उनके बयान भी आ गए हैं।
इलेक्शन के बारे बात हुआ,
दादा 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 कैमरा नहीं चालू है, एक मिनट।
इलेक्शन के बारे बात हुआ और मैंने अपना मैंने अपना बात क्लियरली रख दिया कि अनटिल राइटिंग में हमारा डिमांड को नहीं दिया जाएगा, हम अपने डिमांड से पीछे नहीं जाएंगे।
अच्छा, तो आप लोगों का, आप लोगों का जो डिमांड है वो आप लोग पहले भी बोल चुके हैं कि आप टिप, टिपरा, टिप, हाँ, ग्रेटर टिपरालैंड का, तो ये डिमांड इस समय क्या आपको लगता है कि पॉसिबल है?
ग्रेटर तिपरालैंड नहीं, ये तो हम तो अपना मूवमेंट में जाएंगे ना। बीजेपी को भी तो किसी ने पूछा नहीं था ना कि राम मंदिर पॉसिबल है कि नहीं, उन्होंने अपना संघर्ष किया। तो अगर उनका आइडियोलॉजी राम मंदिर था या आर्टिकल 370 था या ट्रिपल तलाक हटाना था, तो हमारा भी एक मूवमेंट है ग्रेटर तिपरालैंड का। और जब तक हमें राइटिंग में ये अश्योरेंस नहीं दिया जाएगा, हम किसी के संग अलायंस नहीं करेंगे।
आप, आप लोगों ने बीजेपी के सामने क्या क्या कंडीशन रखा?
बीजेपी क्यों, कांग्रेस से भी बात हुआ है, जितेंद्र चौधरी से भी बात किया है जो कम्युनिस्ट पार्टी से, लेकिन मैंने अपना बात क्लियरली रख दिया है कि विदाउट राइटिंग अश्योरेंस हम किसी पार्टी के संग अलायंस नहीं करेंगे।
आज, आज डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा से आपकी बातचीत हुई,
हाँ बात हुई, हाँ बात हुई।
क्या बात हुई?
तो उसमें, उसमें क्या?
मैंने वही बात जो आपको मैं बोल रहा हूँ क्लियरली बोल दिया है कि हमारे पास क्रेडिबिलिटी नहीं रहेगी अगर हमने अपने लोगों को विश्वासघात किया।
हमारा जो ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट है उसको हम निगोशिएट नहीं कर सकते हैं कोई पोस्ट के लिए और कोई अलायंस के लिए, जब तक हमारे लोगों को आश्वासन राइटिंग में नहीं दिया जाएगा for a constitutional solution under Article 2 and 3 for Greater Tipraland.
Sir, अगर बीजेपी की तरफ से ये रिटर्न में दिया जाता है तो आप क्या बीजेपी के साथ,
बीजेपी की तरफ से नहीं होगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को देना पड़ेगा। मैं कोई पार्टी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को ये राइटिंग देना पड़ेगा क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन गवर्नमेंट देता है।
तो आप बीजेपी के साथ अलायंस करेंगे फिर अगर देते हैं लिख के?
तो लिख के दीजिए तो हम कंसिडर करेंगे। पहले दीजिए, देखिए वो शादी करेगी तो आप शादी करेंगे, पहले उनको अग्री करने दीजिए ना, उसी के बाद मैं कुछ बोल सकता हूँ।
अच्छा, आज आ, आज, आज बातचीत के बा-, बाद आपको कैसा लगा, हिमंत विश्व
बातचीत के बाद मुझे ऐसा लगा कि मैं अपने जगह में खड़ा हूँ और मैंने अपने लोगों को झूठ नहीं बोला है।
तो हिमंत विश्व शर्मा का रवैया कैसा था?
बहुत पोलाइट है, हमेशा पोलाइट रहे हैं, हमारा अच्छा रिलेशनशिप है। हम कांग्रेस के टाइम से एक दूसरे को जानते हैं, मैं भी कांग्रेस में था, वो भी कांग्रेस में थे। मैं उसको व्यक्तिगत तौर से बहुत इज्जत करता हूँ, मैं उनको पसंद भी करता हूँ, लेकिन अपने लोग दोस्ती से बड़ी नहीं होती।
ए, एक क्वेश्चन है, त्रिपुरा के इलेक्शन भी डिक्लेयर हो गया है, तो इस बार आप लोग का
हम्म।
कैमरा लो।
कितना रहेगा टोटल, तो कितना लक्ष्य रहेगा और कितना दावा है?
हम सिंह, हम इलेक्शन जीतने के लिए लड़ेंगे। हम 40 से 45 सीट में कैंडिडेट दे रहे हैं और हम कॉन्टेस्ट करेंगे जीतने के लिए।
और बाकी सीट में आप लोग किसी के साथ अलायंस करेंगे?
नहीं, किसी के साथ नहीं, जब तक कोई हमें राइटिंग में नहीं देता है कि हमारा ग्रेटर तिपरालैंड का डिमांड पूरा हो, अ, करेंगे।